कि स्टॉक भी को स्टंगर्ठ घंजर्थ करने वाले हैं बुलिशya इंगल्फिंग एंगल्फियम् परज़ देख सकते तो आपको देख लीज़ेगा तो जाधा बेटर लेगा इस बीडियो से पहले तो छल्लिज़ड़्य का बढ़ते हैं तो पहली या bullish engulfing तो इसमें होता क्या है जैसे trend negative हो bearish trend हो उसके बाद यह लाल कंडल तो बनी रही होती bearish trend में उसके बाद एकदम से बड़ी candle बन जाए bullish candle और पिछली candle थी इसके लाल वाली इसको पूरा engulf कर ले मतलब पूरा खा जाए कि जैसे आपके जो पहली लाल कंडल बनी है और उसके बाद जो आपकी हरी candle बनेगी वो आपके जैसे यहाँ पर बन गई ऐसी बन गई आपकी यह bullish engulfing नहीं होई यहाँ पर close है आपको ऊपर देना पड़ेगा यहाँ पर कम से कम इतनी बड़ी हो इसके उपर close दे तब जाके वो bullish engulfing बनेगी वरना वो फिर आपको bullish trend आपको नहीं बता रही है आपको इस बात का तो बिल्कुल भी ध्यान देना है बिल्कुल आपको यह miss नहीं करना है कि वो trend में हो जैसे वो नीचे वाली trend में हो बीरिस trend में हो तब दिखने चाहिए ऐसे नहीं कि वो उपर वाले trend में तो आपको दिख जाय तो फिर वो bullish engulfing नहीं हुआ आपको इस बात का बिल्कुल ध्यान रखना है तो चलिए अब charts में भी देख लेते हैं कैसे असले charts में दिखते हैं यह तो हम आगे मुथूत finance के charts में तो जैसे कि आप देख सकते यहाँ पर market अच्छा कासा गिर रहा था गिर रहा था और यहाँ पर बना bullish engulfing pattern यह देखे लाज candle उसके बाद हरी candle और उसके उपर close हुई है पिछली candle के उपर close हुई है और इस बात का बिल्कुल धियान रखेगा जो जितनी यह पीछे के इंगल्फ कर पाती है उतना अच्छा pattern होता यह जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने दो लाल केंडल को इंगल्फ कर लिया है तो यह pattern बहुत ही बढ़िया बना और जो साथ में आपको कहा रहा था कि जो second candle हरीवाल candle बनेगी उसके पिसले candle के ऊपर close होने चीए तब ही जाको pattern बनेगी और जो आपको मैं बता रहा था कि जैसे जो ऊपर close देना बहुत ज़रूरी है second candle का हरीवाल candle का आप इसी में example देख लिए मार्केट नेची गिर रहा था यहां पर देखे हरीवाल बनी तो मगर इसने ऊपर close नहीं दिया उसके बराबर ही close दे दिया आपको तो फिर यह engulfing pattern हुआ ही नहीं इसलिए इस बात का आपको पूरा ध्यान रखना है जब आप pattern देखोगे तो इस इस में क्या होता है ठीक उसके उल्टाई है जैसे bullish engulfing तो जैसे पहली bullish candle बनी हरी वाली तो जो अगली candle की लाल वाली वह पहले हरी कंडल के ऊपर खुलेगी और उसके बाद सीधा नीचे गिरते गिरते जो पिछले हरी कंडल थी उसके नीचे close देगी तब जाके वह यह दो reverse होगा तब यहां से market नीचे गिरने के chances बहुत जादा strong हो जाएंगे तो यह भी हम charts में देख लेते हैं तो हम आगे बाटा इंडिया के charts में तो जैसे कि आप इसमें देखिए आप market अच्छा का सा bullish trend में था bullish trend में था bullish trend और यहां पर क्या बन गया एक bearish engulfing बना और इसमें यहां पर देखिए यहां पर इसने कोशिस किया कि मतलब market ऊपर जाए मगर यह देखिए बोली single फिर बन नहीं पाए क्योंकि जो हरेवल candle है उसके पिछले candle के नीचे close दिये तो ठीक है उसके बाद फिर market नीचे गिर गया है इसलिए आपको देखना होता है कि वो पूरी conditions match क कर रही है कि नहीं कर रही है एकदू conditions समयज करने से नहीं होता है तो इसलिए ठीक है अब next candle के तरफ बढ़ते हैं तो next candle stick pattern है morning star तो morning star तो और जाधा ही strong reversal बता दी क्यों कि तीन candle से बना होता है आपको और जाधा confirmation मिल जाता है morning star नाम से आपको पता चल रहा है कि मतलब कुछ अब challenge में जाने वाला यह तो जैसे अब देख लेते हैं इसमें होता क्या है तो यह बन था कहां पर जैसे मैं आपको बताब कहने का मतलब है और जैसे मैं आपको बता है कि यह आप कहने का म पहली candle रेड होने चाहिए और बुलिस candle बनेगी तीसरी candle वह हमेशा ग्रीन होने चाहिए यह किसी भी कलर की हो सकते चलता है तो जो इसके बाद यह दूसरी candle बनेगी वह थोड़ा सा जैसे कि आपको यहाँ पर डागराम में देख भी रहा होगा गैप बनी और उसके बाद अच्छा खासा ऊपर चलिगी और यह उपर चाहिए इसके भी कंडिशन होती है जो यह फिफ्टी परसंट से ऊपर क्लोज होने चाहिए यह जो क्लोज हुई है फिफ्टी परसंट से के खुल लियों चाहिए और वही पर आसपास बन दोने चाहिए ज्यादा मूवमेंट नहीं होना चाहिए उसमें और तीसरी गंडल है गैप उप में खुलनी चाहिए और उपर तक चाहिए और इसके फिफ्टी पसंट के ऊपर बंद होनी चाहिए इसको चार्ट पर भी दिया उसने छूर्टी सी गंडल बनी है उसके बाद जो तीसरी गंडल है गैब आप होके खुली है और कितने ऊपर जाके बंद हुई है इसके 50% से ऊपर ही बंद हुई है तो कहने के मतलब इसने तीनों कंडिशन पूरी की तब देखे इसके बाद आप देखे कितना अच्छा चला गया फ्राइस यहां पर कुछ आपको 50 रुपे से लिखे यह कुछ 93-94 तक चला गया तो कितना इस ट्रॉंग बना आप देख सकते है वो भी कितने कम दिनों में तो यह फायदा होता है मौर्निंग स्टार का बहुत जादा इस ट्रॉंग पैटरन होता है यह बहुत अर प्रणिय में खुलने हो जो जो दूसरी है जो कंडल ऑनी है वो वो उपर खुलनी चाड़ने चागह बनी है जो वे शॉपर खुलनी चागह बनेगा इब्निंग स्टार पैटरन जो जिसको भी हम चार्ट्स पर देखें. गया हूँ तो हम आ गए हैं एपिक फ्रोजन फूड्स के चार्ट पे तो जैसे कि आप देख सकते हैं अच्छा खासा अप्ट्रेंड में था अप्ट्रेंड में था उसके बाद क्या हूँ पहली कंडिशन हरी कंडल अप्ट्रेंड में बनी है और दूसरी कंडल है गैप अप इसके बॉड़ी देखिए पतली सी बॉड़ी है ज्यादा मुवमेट नहीं हुई है जहां उपन हुई थी उसी के आसपास क्लोज हुई है और उसके बाद जो तीसरी कंडल बनी है गैप डाउन में आप देख सकते हैं उपन हुई है उसके बाद इसके 50% से 50% से नीचे क्लो गिरावट देखने को मिलेगा क्यों कि आपको यहां से ट्रेंड चेंज हो गई होगा तो चलिए ठीक अगर आपको कुछ भी वीडियो में अच्छा लगा या आप कुछ को नया सीखने को मिला तो वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलिए गा और चैनल को कर दिएगा और नोटिफिकेशन में और क्लिक कर दिएगा